हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी EXAM HELPER में। तो दोस्तों, रेलवे की तरफ से बहुत ही बड़ी भर्ती निकल कर आ रही है, जो कि है आपकी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की तरफ से, जिसमें एसआई और CONSTABLE के पदों पर भर्ती निकली हुई है। कितने पोस्ट पर भर्ती निकली है, कब से इसके फॉर्म अप्लाई होंगे, fees, eligibility, selection procedure, medical exam, written exam, salary, पूरा जॉब लोकेशन कहाँ पर होगी, क्या काम करना होगा, पूरा कुछ डिटेल में वीडियो पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे दबा लीजिए, ठीक है। चलिए, इसका जो NOTIFICATION है आपको मैं अपने टेलीग्राम पर डाल दूंगा, तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से जाके आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, या डायरेक्ट जाके आप टेलीग्राम पर लिखेंगे द EXAM HELPER, तो वहाँ से जाके आप उसे ईजिली ज्वाइन कर सकेंगे। तो चलिए पूरा कुछ डिटेल में बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, आरपीएफ की तरफ से एसआई एंड CONSTABLE के पदों पर 2024 की ये पहली भर्ती निकली हुई है, जिसमें कि सभी मेल और सभी फीमेल जो कि ऑल ओवर इंडिया से बिलोंग करते हैं वो इसके लिए एलिजिबल होंगे। इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, किस किस टॉपिक पर हम बात करेंगे दोस्तों, तो देख सबसे पहले देखेंगे अप्लाई करने की डेट क्या है, नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, एज क्या मांगी गई है, फीस कितनी रखी गई है, क्वालिफिकेशन क्या मांगी है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा जब आप इसका फॉर्म भर देंगे, एग्जाम का पैटर्न क्या है, कितने नंबर का होगा, एग्जाम का सिलेबस क्या है, फिजिकल कैसे होगा, salary, job location, job profile और किस तरीके से आप इसकी प्रिपरेशन करते हैं, पूरा कुछ वीडियो की डिटेल में जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए, आपको इसका NOTIFICATION दिख रहा होगा, जिसमें कि यहाँ पर वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल दी गई है। चलिए, तो ये भर्ती निकली आपकी। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर ऑफ पोस्ट, यानी कि कितने पदों पर ये वैकेंसी निकली हुई है। तो दोस्तों बता दें, यहाँ पर जो वैकेंसी निकली हुई है आपकी टोटल 2500 पदों पर ये पोस्ट निकली हुई है, जिसमें कि आपकी RPF SI यानी कि railway protection force sub inspector के जो पदों पर भर्ती निकली है वो निकली है आपके 250 पदों पर। और इसके अलावा जो RPF constable है उसके लिए जो पद वैकेंसी है वो है 2000 पदों पर ये वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें से 15% जो वैकेंसी आपकी वुमेंस के लिए रिजर्व रखी गई है, बाकी की जो 10% वैकेंसी आपकी जो आपके एक्स सर्विसमैन है उनके लिए रिजर्व रखी गई है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, एज क्या मांगी गई है। तो दोस्तों इसके लिए जो एज मांगी गई है, तो कोई भी जो व्यक्ति है 20 साल की एज उसने अगर पा ली है और अगर वो अधिकतम 25 साल का है, मिनिमम 20 और मैक्सिमम 25 साल की उम्र तक अगर आप एसआई का फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। वहीं CONSTABLE के लिए बात करें तो मिनिमम एज आपकी 18 और मैक्सिमम 25 रखी गई है, ठीक है। एसआई के लिए 20 से 25 और CONSTABLE के लिए 18 से 25 एज यहाँ पर रखी गई है। इसके अलावा बात कर लें कि एज में जो रिलैक्सेशन मिलता है वो किस किस को मिलेगा, तो एससी और एसटी कैंडिडेट को 5 साल का रिलैक्सेशन है, ओबीसी को 3 साल का है, बाकी अदर्स का आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी योग्यता क्या क्या मांगी गई है, ठीक है। एज देख ली, अब क्या डिग्री चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए, तो उसकी हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप एसआई का फॉर्म भरने वाले हैं तो आपके पास एक ग्रेजुएशन की डिग्री होना चाहिए और वो डिग्री आपकी कंप्लीट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कोई कोई विद्यार्थी अभी लास्ट ईयर में है, उसका पेपर हो चुका है और डिग्री अभी आई नहीं है, डिग्री आपके हाथ में होना चाहिए तभी आप इसका फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है, सब इंस्पेक्टर का अगर भरना चाहें तो। इसके अलावा अगर आप CONSTABLE का फॉर्म भरना चाहते हैं तो केवल और केवल आपको दसवीं पास का, दसवीं पास हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। ओके, चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों आपकी जो एज की कैलकुलेशन होगी ना, वो यहाँ पर एक बार बता देता हूँ। तो अगर देखिए इसका NOTIFICATION जुलाई में आएगा, मतलब जुलाई जनवरी में आ जाएगा, तो आपका जो पूरा जो एज एज कैलकुलेट किया है वो एक जुलाई से की जाएगी। अगर बाई चांस अभी तक नहीं आता है इसका जो अप्लाई करने का डेट, तो आपकी जो एज की एज की कैलकुलेटर है कैलकुलेशन है वो एक जनवरी 2025 से की जाएगी, ठीक है, ये इसका रहेगा। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा। आपने फॉर्म भर लिया, एज देख ली, ठीक है, एलिजिबिलिटी देख ली, तो अब आप इसका फॉर्म भरेंगे, उसके बाद क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगी। तो देखिए सबसे पहले आपका तीन फेजेस में एग्जाम होगा, जिसमें फेज़ वन में आपका क्या होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, जिसमें आपके सीबीटी होंगे, कितने क्वेश्चन पूछेंगे हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, कितने नंबर का रहेगा, निगेटिव मार्किंग है या नहीं, ठीक है। चलिए इसके बाद फेज़ टू होगा, जिसमें आपका पीईटी होगा और पीएसटी होगा, यानी कि physical efficiency test and physical standard test होगा, जिसमें आपका चेस्ट वगैरह नापी जाएगी, हाइट वगैरह, दौड़ वगैरह, रनिंग वगैरह होगी, ये सब आपका देखा जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका क्या होगा, फेज़ थर्ड होगा, जिसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को कंडक्ट कराया जाएगा और साथ ही साथ आपका मेडिकल भी यहाँ पर लिया जाएगा, ठीक है। तो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है shall be completed after PET और पीएमटी, ठीक है। तो इसके बाद आपका पूरा होने वाला है और मेडिकल जो होगा वो आपका जब फिजिकल हो जाएगा उसके बाद मेडिकल होगा और उसके साथ ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, यानी कि फॉर्म आप भर देंगे, कितने नंबर से क्वेश्चन पूछेंगे, किस किस टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका सीबीटी होगा, यानी कि कंप्यूटर पे आपका एग्जाम होने वाला है, ऑनलाइन एग्जाम होगा सबसे पहली बात, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करें तो एसआई के लिए अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको टाइम जो दिया जाएगा नब्बे मिनट, जिसमें आपको 120 क्वेश्चन करने पड़ेंगे, जिसमें जो सिलेबस रहेगा वो जीए के 50 क्वेश्चन रहेंगे, अर्थमेटिक के 35 क्वेश्चन रहेंगे और जनरल इंटेलिजेंस के 35 क्वेश्चन रहने वाले हैं। अगर आप CONSTABLE का फॉर्म भरने भरते हैं तो 90 मिनट रहेंगे, 120 सेम क्वेश्चन रहेंगे, जनरल अवेयरनेस के 50, मैथ्स के 35 और रीजनिंग के भी आपके 35 क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाले हैं। तो सिलेबस आपका यहाँ पर सेम देखने को मिलने वाला है, ठीक है। चलिए चलिए इसके बाद देख लेते हैं डिटेल सिलेबस क्या है। तो डिटेल सिलेबस आप देख सकते हैं, जनरल अवेयरनेस में क्या क्या पूछा जाएगा, अर्थमेटिक में, रीजनिंग में, सारे टॉपिक्स आपके सामने लिखे हुए हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है जो कि आपकी वन बाय थर्ड की रहने वाली है, तो ध्यान रखिएगा नेगेटिव आपको नहीं करना। तो ये इसका सिलेबस है। इसका सिलेबस और NOTIFICATION मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, तो वहाँ से जाके आप इसे अवेल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ये टेलीग्राम का आप देख सकते हैं, टेलीग्राम है तो वहाँ से जाके आप इसे ले लीजिएगा। चलिए अब देख लेते हैं पीईटी में क्या हुआ, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्या हुआ और पीएसटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका क्या क्या मेजरमेंट्स यहाँ पर होने वाले हैं। चलिए तो बात कर लेते हैं दोस्तों पीटी की, तो यहाँ पर आपको सब इंस्पेक्टर अगर आप मेल के लिए इसका फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 1600 मीटर की रनिंग करके दिखाना होगी 6 मिनट 30 सेकंड में। कितने में? 6 मिनट 30 सेकंड में। और इसके अलावा लॉन्ग जंप 12 फीट की और हाई जंप आपको 3 फुट 9 इंच की करके दिखाना पड़ेगी। बात करें अगर आप फीमेल हैं तो आपको 800 मीटर की दौड़ करना होगी 4 मिनट्स में और long jump 9 feet, high jump 3 feet की आपको करना पड़ेगी। देखिए दौड़ के लिए केवल एक चांस होगा, बाकी हाई फीट और लॉन्ग जंप के लिए आपको हाई जंप और लॉन्ग जंप के लिए दो दो चांस मिलेंगे, आपको नीचे दिख रहा होगा, ठीक है। इसी तरीके से CONSTABLE का अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको 1600 मीटर की जो रनिंग है वो 5 मिनट 45 सेकंड में पूरी करनी होगी। वहीं जो फीमेल कैंडिडेट है उनको 3 मिनट 40 सेकंड के अंदर 800 मीटर की दौड़ कंप्लीट करना होगी। बाकी अगर CONSTABLE में लॉन्ग जंप की बात करें तो 14 फीट मेल के लिए, हाई जंप की बात करें तो 4 फीट, फीमेल के लिए बात करें लॉन्ग जंप तो 9 फीट और हाई जंप की बात करें तो 3 फीट यहाँ पर रखी गई है। कोई भी एक्स सर्विस मैन है उसको पीटी से छूट यहाँ पर दी जाएगी। ओके चलिए, और मैंने बता दिया दो चांस और एक चांस वाला, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं फिजिकल मेजरमेंट क्या रखा गया है। तो अगर आप CONSTABLE के लिए फॉर्म भर रहे हैं और अगर आप एक यूआर और ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो मेल के लिए जो हाइट मांगी गई है वो 165 और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन हाइट यहाँ पर मांगी गई है, ठीक है। इसके अलावा चेस्ट की बात करें यूआर और ओबीसी के लिए तो 80 रहेगा अनएक्सपेंडेड, यानी कि 80 बिना फुलाए और 85 फुलाकर, यानी 5 सेंटीमीटर का आपको फुलाव यहाँ पर रखना होगा। एससी एसटी की बात करें तो हाइट रखी गई 160 मेल के लिए और एक 152 रखी गई फीमेल के लिए, और एक्सपेंडेड वाली और अनएक्सपेंडेड वाली 76.2 और 81.2 फुलाकर, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो ये आपका फिजिकल मेजरमेंट रहेगा, ये मैंने आपको बता दी। बाकी जो गढ़वालीज हैं, गोरखास हैं, मराठास हैं, डोगरास हैं, कुमाऊस हैं एंड अदर जो कैटेगरीज के स्पेसिफाइड गवर्नमेंट है उनको एक सौ तिरसठ हाइट है और फीमेल के लिए 155 रखी गई है, और जो चेस्ट है वो 80 से 85 आपका होना चाहिए। तो ये आपका क्या क्या होगा फिजिकल मेजरमेंट मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि क्या फिजिकल मेजरमेंट आपका रहने वाला है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी अप्लाई डेट क्या रखी गई है। तो दोस्तों अभी अप्लाई डेट को लेकर यहाँ पर कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है, बट यहाँ पर जो बोला गया है कि it shall be done by railway recruitment board, RRB जो बोर्ड है उसकी तरफ से यहाँ पर जो पब्लिक नोटिस है यहाँ पर लिखा हुआ है पब्लिकेशन ऑफ एम्प्लॉय नोटिस, जल्द ही आपका जो NOTIFICATION वो जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि बोला जा रहा है कि आपका जो जनवरी से लेकर जुलाई के बीच में आपका जो इसका NOTIFICATION वो यहाँ पर अपडेट किया जाएगा। तो उम्मीद की जा रही है क्योंकि चुनाव है, देखिए 2024 में अब मई में चुनाव होते हैं, आपको मालूम है अप्रैल और मई में चुनाव होते हैं, तो उससे पहले जहाँ तक है इसकी जो पूरा NOTIFICATION है जनवरी के मंथ में ही आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आएगी NOTIFICATION के रिगार्डिंग मैं आपको तुरंत बता दूंगा, ठीक है। किस तरीके से यहाँ पर जो इंगेजिंग एजेंसीज वगैरह हैं उसके बारे में भी यहाँ पर बात चली प्रॉपर, तो बहुत जल्द आपको ये वैकेंसी अप्लाई करने के लिए डेट देखने को मिलने वाली है। बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी सैलरी के बारे में कि सैलरी कितनी मिलेगी। जब आप एक RPF, RPF SI का फॉर्म भरेंगे और सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको जो पर मंथ सैलरी है वो 55 से लेकर 60 हज़ार के बीच यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। वहीं अगर आप CONSTABLE का फॉर्म भरते हैं तो आपको जो पर मंथ की सैलरी होगी वो 32 से 35 के पर मंथ यहाँ पर आपको जो सैलरी है वो मिलने वाली है। इसके बाद बात करें दोस्तों जॉब प्रोफाइल, जॉब लोकेशन क्या हुई, तो ऑल ओवर इंडिया में आपको कहीं पर भी पोस्टेड किया जा सकता है। इसमें दो तरीके से ये पोस्टेड काम कर, पोस्टिंग काम करती है, ठीक है। तो लोकेशन तो आपकी ऑल ओवर इंडिया होगी, जो आपकी पोस्टिंग है वो अलग-अलग तरीके से हो सकती है। जैसे कि मैं एज अ, एज अ जो वर्क करता हूँ सीनियर क्लर्क, वो डिवीज़न में करता हूँ। इसके अलावा एक लाइन स्टाफ होता है जो कि स्टेशन वगैरह पर काम करता है। तो इसके बारे में डिटेल में आगे से आपको विस्तार में बताऊँगा कि क्या काम होता है, अ, किस तरीके से, अ, जो आरपीएफ की जो वैकेंसीज है उसको डिवाइड किया जाता है, अलग-अलग जगहों पर किस किस तरीके से काम लिया जाता है। आगे आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूँ, तो चैनल से जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा बात करें दोस्तों, इसके लिए आप प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों इसके लिए आप हमारा चैनल है जिसका नाम है, अ, द EXAM HELPER GK, जो हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल है, वहाँ पर जाके आप जुड़ जाइएगा। वहाँ पर हम जीके की प्रिपरेशन आपको कराते हैं, करंट अफेयर्स वगैरह हो गया, कंप्यूटर के क्वेश्चन हो गए, जीके के क्वेश्चन हो गए, मैथ की क्लासेस हो गई, वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं। तो नीचे सेकंड लिंक, अ, सेकंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन है, उससे जाके जो है कर लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से आप जुड़ सकते हैं। बाकी, अ, इसका जैसे ही NOTIFICATION आएगा मैं आपको तुरंत अपडेट दे दूंगा, तो उसके लिए चैनल से जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल का बटन जरूर दबा देना। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना। इसी तरह की और गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।